पुलिस ने बताया है कि होटल के लोगों ने उन्हें ये जानकारी दी है कि होटल के पार्किंग में एक कार खड़ी है जिसमें एक शक्स काफी देड़ से बंद है पुलिस ने वहाँ पहुँचकर आक्टर को कार से निकाला और उन्हें करीबी होस्पिटल में ले गए लेकिन तब तक विनोध थॉमस की मौत हो चुकी थी पुलिस ने अपने स्टेट्मेंट में बताया है कि हमने आक्टर को कार के अंदर पाया था फिर उन्हें पास के हॉस्पिटल में ले गए थे डॉक्टर्स ने उनकी जाच की और उन्हें एमरेद घोशित कर दिया पुलिस ने ये भी बताया कि आक्टर की शफ को पोस्ट मौटन के लिए भेज दिया है हाला कि आक्टर की मौत की वज़ा सामने नहीं आई है पुलिस मामले की जाच कर रही है और इसकी साथ ही पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखेर कार के अंदर उनकी मौत कैसे हुई विनोथ हॉमस की बात करें तो वो मल्याली फिल्मों के बड़े आक्टर थे उन्होंने अयपम, कोशमू, नाथुली, ओरू, चेरिया, मिनला और बहुत सारी ऐसी बड़े फिल्मों में काम किया उन्हें उनकी दमदार आक्टिंग के लिए जाना जाता था अक्टर की मौत की खबर ने उनके तमाम फैंस को दुखी कर दिया है विनूद के परिवार वालों को भी उनकी मौश से गहरा सद्मा लगा है किसी के लिए भी यकीन कर पाना मुश्किल है कि विनूद थॉमस अब हमारे बीच नहीं रहे फैंस और सेलेब्स सोशल मीडिया पर उन्हें नमाखों से याद कर रहे हैं और श्रधांजली दे रहे हैं